जय हिंद class 10th bihar board के स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? बच्चे बहुत अच्छे होंगे और तैयारी बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही अच्छी चल रही होगी। अगर नहीं भी चल रही है तो कोई बात नहीं, आप मेरे अग्नि बैच से जुड़े और आपका ना 70 दिनों में एकदम ऐसा तैयारी हो जाएगा कि बता ही नहीं सकते भाई। आप भी 450 मार्क्स से पार ला सकते हैं। आज ही ज्वाइन करें अग्नि बैच को, जो कि एकदम निःशुल्क है, आपसे एक रुपया भी नहीं लिया जाएगा और आपकी यहाँ पर तैयारी एकदम शानदार रूप से हो जाएगी। ठीक है, यहाँ पर इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी करवाए जाएंगे, उसके साथ साथ सब्जेक्टिव जो जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, क्वेश्चंस है, वो सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस कराए जाएंगे। सब्जेक्टिव हो चाहे ऑब्जेक्टिव हो, धुआंधार यहाँ पे चलता है क्लास, इसके लिए कोई टेंशन वाली बात नहीं है। और वही क्वेश्चन को एराइज किया जाता है, वही क्वेश्चन को यहाँ पर तैयारी करवाया जाता है जो आने के 100 एंड 100% चांसेस रहते हैं। इसीलिए अग्नि बैच को आज ही ज्वाइन करें। और अग्नि बैच का जो क्लास है वो शाम 6 बजे से डेली होता है, तो क्लास जरूर अटेंड करें। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम लोग अम्ल भस्म तथा लवण का नया टॉपिक ले आए हैं और आज ही हम लोगों का चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, तो आज ही ज्वाइन करें अग्नि बैच, ठीक है। और यहाँ पर क्लासेस जो होती है वो 6 बजे शाम से होती है, तो भूले नहीं, 6 बजे क्लास लग जाती है, तो आप क्लास करें। तो आज के इस वीडियो में हम लोग अम्ल भस्म तथा लवण का नेक्स्ट पार्ट लेके आ गए हैं और आज ही ये वीडियो हम लोग आज ही ये चैप्टर कंप्लीट करने वाले हैं, उसके लिए टेंशन वाली बात नहीं है। हम लोगों ने रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण ये चैप्टर कंप्लीट कर लिया, हम लोगों ने विद्युत धारा वाला भी चैप्टर कंप्लीट कर लिया और हम लोगों का ये अभी चल रहा है अम्ल भस्म तथा लवण, और ये भी आज कंप्लीट हो जाएगा। तो देख रहे हैं सिलेबस भी अच्छे से घिंचा रहा है और तैयारी और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी हम ला रहे हैं, ठीक है। तो इसीलिए भाई बहुत इंपॉर्टेंट है ये सारा क्लासेस, तो जरूर ज्वाइन करें। और फ्री में मिल रहा है भाई, यूट्यूब में फ्री में मिल रहा है, एक भी रुपया आप लोगों से नहीं लिया जा रहा है, तो जरूर ज्वाइन करें। चलिए हम अभी पढ़ेंगे अम्लों के प्रकार, ठीक है ना। अम्लों के प्रकार हम लोगों ने पिछले क्लास में अम्ल क्या होता है ये जान लिया था, अम्ल के भौतिक तथा रासायनिक गुण ये भी देख लिए थे, सूचक क्या होता है, कितने प्रकार के सूचक होते हैं, वो अम्ल में कैसा रंग देंगे, भस्म में कैसा रंग देंगे, लवणीय विलयन में कैसा रंग देंगे, वो सारा चीज हम लोग डिस्कस कर लिए थे बहुत अच्छे से, ठीक है। और भी यूनिवर्सल इंडिकेटर के बारे में थोड़ा बहुत डिस्कशन करना था, तो वो आज के ही वीडियो में करेंगे, उसके लिए टेंशन बिल्कुल भी आपको लेना नहीं है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो अम्लों के प्रकार आज हम देखेंगे। तो खैर अगर हम बात करें तो हम पूरे डिटेल्ड में, वो जो डिटेल्ड होता है उस तरीके से हम सिलेबस को नहीं पढ़ रहे हैं कि पूरा डिटेल्ड में पढ़ना, नहीं, वैसे हम नहीं पढ़ रहे हैं। अगर हम अम्लों के प्रकार के बात करें तो उसमें भी बहुत तरीके से अम्लों के प्रकार हम अम्लों को विभाजित कर सकते हैं कि ओरिजिन के हिसाब से दो प्रकार के होते हैं, बहुत तरह के अम्ल होते हैं, तो सभी अम्ल को नहीं लेना, जो जो इम्पोर्टेंट है जहां जहां से क्वेश्चन आते हैं वही पार्ट्स को मैं डिस्कस कर रहा हूं। और हाँ, छोड़ एक भी टॉपिक छोड़ नहीं रहा हूं मैं, हर एक टॉपिक को उतना डिटेल से नहीं बता रहा हूं क्योंकि हम लोगों के पास अब समय नहीं है ना, ठीक है। तो उसी तरीके से, ठीक है, उतना डिटेल में हम लोग नहीं जा रहे हैं, हम लोग को 70 दिन में पूरा कंप्लीट भी करना है सिलेबस। तो देखिए, अम्लों के प्रकार अगर बात करें तो सीधा तौर पर चार प्रकार के अम्ल हम देखेंगे। एक होता है प्रबल अम्ल, एक होता है दुर्बल अम्ल, एक होता है सांद्र अम्ल और एक होता है तनु अम्ल। सभी को बारी बारी से देखेंगे क्या क्या इसका मतलब है, एग्जाम्पल के साथ देखेंगे। प्रबल अम्ल क्या होता है कि वे अम्ल जो जलीय विलयन में पूर्णतः आयोनित, आयनित हो जाते हैं, यानी इंग्लिश में बात करें तो इसका पूरी तरह से आयोनाइजेशन हो जाता है। तो खैर आप लोग हिंदी मीडियम से हैं तो आयनित का मतलब क्या होता है, यहां पर ये जो आयनित है, आयनित, इसका क्या मतलब हुआ, आप बहुत सारे बच्चे सवाल करेंगे। तो देखो भाई, कोई भी आयोनिक कंपाउंड, कोई भी आयोनिक यौगिक अगर टूटेगा ना तो आयन जो होते हैं, आयन, आयन के बारे में तो आप लोग जानते होंगे, अगर दो आयन है या दो से ज्यादा आयन है, वो अगर टूटेगा और आयन अगर एक साथ पहले से इकट्ठा है और वो आयन टूट गए और टूटने के बाद एक दूसरे से अलग हो गए, तो इसी प्रक्रिया को हम ना आयोनित होना कहते हैं। जैसे हम एग्जांपल देते हैं NaCl का, तो NaCl के पास Na positive है और इसके पास Cl negative है, ये दो गो आयन है। तो जल में जैसे ही इसको घुलाते हैं हम लोग तो ये क्या होता है, Na plus अलग हो जाता है और प्लस में Cl minus अलग हो जाता है। तो देखो यहाँ पर Na plus ion था, Cl minus भी आयन था, तो यहाँ पर देखिए Na plus अलग हो गया, Cl minus अलग हो गया, यहाँ पर दोनों साथ में था। अब यहाँ पर जल के पास होता है पोलर नेचर, पोलर गुण होता है, ठीक है ना, ध्रुवीय गुण होता है, जिसके कारण जो है ना ये इसके अंदर जो अट्रैक्शन होता है, एक दूसरे को जो पकड़ के रखता है, वो वाला जो बल होता है उसको ये खत्म कर देता है हमारा जल, और इसीलिए आयन अलग, आयंस जो है वो अलग हो गए। सीधी तौर पर मैं बताऊं, जब आयंस एक दूसरे से अलग हो जाएंगे तो यह प्रक्रिया आयनित होना कहलाती है, है ना। तो हमारा प्रबल अम्ल वो होता है जो जलीय विलयन में जाएगा ना कोई अम्ल, तो जो भी अम्ल के अंदर आयन रहते हैं वो अलग हो जाएंगे। आयन क्या हो जाएंगे, अलग हो जाएंगे। तो यह जो है ना, इस प्रकार का जो अम्ल होता है वो क्या कहलाता है, प्रबल अम्ल कहलाता है। खैर अगर हम बात करें तो उसके अंदर जो आयन रहते हैं अम्ल के, यानी प्रबल अम्ल के अंदर जितने भी आयन रहते हैं सारे आयन पूर्णतः अलग हो जाते हैं, सभी आयन्स अलग हो जाएंगे। मैं एग्जाम्पल देता हूं, जैसे हम बात करें नीचे मैं बता दूं, यहाँ पे जगह नहीं है, मैं नीचे बता देता हूँ। जैसे प्रबल अम्ल का हम एग्जाम्पल लें तो H two S O four है, सल्फ्यूरिक अम्ल है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है, नाइट्रिक अम्ल है, फास्फोरिक अम्ल है। तो ये सारा अम्ल है, ये सभी को हम अभी देखते हैं। जैसे देखिए H two S O four की बात कर लूँ मैं, H two S O four ये भी जल में, देखिए भाई सभी जो है ना जल में घुल के ही क्या करते हैं, क्योंकि बोला है कि जलीय विलयन में, तो जलीय विलयन में डुबाना पड़ेगा हम लोगों को। तो ये सल्फ्यूरिक अम्ल है, ये जलीय विलयन में गया तो यहां पर देखिए ये दो, यहां पर देखिए दो हाइड्रोजन है, यहां पर दो सल्फर है, ए, दो सल्फे, सल्फेट का आयन है। तो देखिए यहां पर टू माइनस होगा और यहां पे टू प्लस होगा, है ना। तो यहां पर टू एच पॉजिटिव बनता है और प्लस में two S O four, two S O four नहीं, सिर्फ एक S O four two minus बनता है। तो देखिए एक हाइड्रोजन का आयन और एक सल्फेट का आयन था ना एक साथ पहले यहां पर, लेकिन अब अलग हो गया। क्या हो गया? अब अलग हो गया। अब अलग हो गया तो क्या होगा भाई, अलग हो गया तो ये आयोनित हो गया। तो इसमें जितने भी हाइड्रोजन के आयन थे, यहां पर देखिए दो हाइड्रोजन का आयन है, तो दोनों, दोनों आयन अलग हो गया। यानी जितने भी आयन रहते हैं ना, सारे आयन एक दूसरे से अलग हो जाते हैं प्रबल अम्ल में। लेकिन दुर्बल अम्ल में ये नहीं होता है। दुर्बल अम्ल में सभी, दुर्बल अम्ल में सभी आयंस नहीं अलग हो पाते हैं। और आयंस में पर्सनली किस आयन की बात की जा रही है, तो यहां पर हाइड्रोजन आयन की बात की जा रही है। देखिए एक बात मैं बता दूं, किसी अम्ल के अंदर जितना ज्यादा हाइड्रोजन का आयन रहेगा ना, समझिए मेरी बात को, बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं, किसी अम्ल के अंदर जितना ज्यादा हाइड्रोजन का आयन पाया जाएगा वो अम्ल उतना ही ज्यादा प्रबल होगा, उतना ही स्ट्रांग होगा, उतना ही खतरनाक होगा। और जिस अम्ल के अंदर जितना कम हाइड्रोजन का आयन पाया जाएगा वो उतना ज्यादा प्रबल अम्ल होगा, उतना ज्यादा कमजोर अम्ल होगा, यानी दुर्बल अम्ल होगा। ठीक है, यानी मेरे, मेरे कहने का मतलब ये हमारे पास दुगो कंटेनर है, इसमें क्या है ना, इसमें भी हाइड्रोजन, इसमें एक एसिड है, इसमें भी एक एसिड हमने भरा हुआ है, लेकिन इसमें जो एसिड है उस एसिड में मात्र 20 हाइड्रोजन का आयन है, और, और इस वाले कंटेनर में हमारे पास मान के चलिए 50 हाइड्रोजन का आयन है। बस इसका मतलब क्या हुआ, कौन सा एसिड बहुत स्ट्रांग है, कौन सा एसिड प्रबल अम्ल है, तो ये वाला इस कंटेनर में जो एसिड है वो बहुत खतरनाक एसिड है बच्चा। तो क्या समझ में आया, क्या समझ में आया कि एसिड के अंदर जितना ज्यादा, कोई भी अम्ल के अंदर जितना ज्यादा हाइड्रोजन का आयन है वो उतना ही ज्यादा प्रबल अम्ल होगा। ठीक है, जिसके अंदर जितना हाइड्रोजन का आयन उतना ज्यादा प्रबलता उसके अंदर होती है। चलो इसको मैं मिटा दूं बच्चों जी।
तो छोटी छोटी बातें I think आपको समझ में आनी चाहिए, ठीक है ना। और यहां पर नाइट्रिक एसिड का देखिए आप, नाइट्रिक एसिड का भी बता देता हूं मैं, एच एन ओ थ्री होता है। ये जल में घुलने के बाद ये ये यहां पर तो इसके पास एक ही हाइड्रोजन है, तो एक का एक हाइड्रोजन पूर्णतः हाइड्रोजन आयन में टूट जाएगा और प्लस में N O three minus nitrate का आयन बन जाएगा। तो यहां पर एक ही हाइड्रोजन था, वो खुद हाइड्रोजन आयन में कन्वर्ट हो गया। तो पूर्णतः इसके अंदर जो भी आयंस होते हैं वो टूट जाते हैं, अलग हो जाते हैं, आयनित हो जाते हैं। समझ में आया? कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना, कोई दिक्कत है नहीं है। तो ये सारा प्रबल अम्ल है। प्रबल अम्ल वो होता है जो पूर्णतः हाइड्रोजन आयन को तोड़ देता है, ठीक है। हाइड्रोजन आयन को तोड़कर, मेरे कहने का मतलब प्रबल अम्ल वो होते हैं जो पूरी तरह से उसके अंदर जितने हाइड्रोजन होते हैं वो सारे हाइड्रोजन के आयन में कन्वर्ट हो जाते हैं, बदल जाते हैं। दुर्बल अम्ल क्या होते हैं कि दुर्बल अम्ल वो होते हैं जो जलीय विलयन में पूर्णतः आयनित नहीं हो पाते हैं, पूर्णतः ये टूट नहीं पाते हैं, उसी को दुर्बल अम्ल कहते हैं। जैसे मैं एग्जाम्पल में C H three C double O H दिया है, एसिटिक अम्ल दिया है, इसको क्या बोलते हैं? एसिटिक अम्ल बोलते हैं। और इसी का I U P S C name होता है इथानोइक अम्ल। क्या होता है? एसिटिक अम्ल का जो I U P S C name होता है वो इथानोइक अम्ल होता है, इथानोइक अम्ल। और यहां पर C H C double O H है, यह मिथेनोइक अम्ल है, है ना, इसका I U P S C नाम मिथेनोइक अम्ल होता है। और अगर हम ऐसे कॉमन भाषा में बोले तो इसको फॉर्मिक एसिड बोलते हैं हम लोग। चींटी के सूंड में होता है फॉर्मिक एसिड। तो ये सारा दुर्बल अम्ल है, ये ज्यादा उतना स्ट्रांग अम्ल नहीं होता है, उतना खतरनाक अम्ल नहीं होता है। क्यों? तो देखो भाई इसका बताते हैं कारण। तो यहां पर C H three C double O H को लो, और ये जल में ना पूरी तरह से इसमें जितने हाइड्रोजन है वो पूरी तरह से सारे हाइड्रोजन H plus ion में नहीं बदल जाते हैं, बदलते ही नहीं है। इसके अंदर देखिए कितना हाइड्रोजन है, इसके अंदर तीन हाइड्रोजन और एक चार हाइड्रोजन है ना, चार हाइड्रोजन, लेकिन ये चारों हाइड्रोजन H plus ion में नहीं टूट पाते हैं। इसमें से एक ही H plus में टूटता है और वो ये वाला, ये वाला जो हाइड्रोजन होता है वही H plus ion में टूटता है और बाकी जो है C H three C double O minus अलग हो जाता है। कारण भाई, कारण इसके ऊपर माइनस चार्ज इसलिए आया क्योंकि मैं बताऊं, यहां पर जो ऑक्सीजन देखते हैं इसके पास क्या है, ये ज्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव होता है।
इसके पास ऑक्सीजन के पास विद्युत ऋणात्मकता वाला गुण होता है और ये आसानी से एक इलेक्ट्रॉन इससे हाइड्रोजन से छीन लेता है। अब हाइड्रोजन से एक इलेक्ट्रॉन छीन लेगा तो भाई हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन था ही पहले से, वो भी छीन लिया तो उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है और ये H plus में टूट गया। खैर इसके बारे में पूरा अच्छे से विश्लेषण आप लोग क्लास इलेवेंथ में पढ़ने वाले हो, मैं ज़्यादा इस पर छेड़ूंगा नहीं, बस इतना समझ लो कि यहाँ पर यही वाला हाइड्रोजन जो है H plus में टूट पाता है और बाकी जो है C S three C double O minus में कन्वर्ट हो जाता है। इस आयन को एसीटेट आयन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Acetate ion. तो देख रहे हो यहां पर पूरी तरह से आयन, इसमें जितने सारे हाइड्रोजन थे वो सारे H plus में नहीं टूट पाए, लेकिन यहां ऊपर वाले में देखो यहां पर दो हाइड्रोजन था तो दोनों H plus में टूट गया था, यहां पर एक हाइड्रोजन है तो पूरा एक का एक पूरा H plus में बदल गया, यहां पर भी एक हाइड्रोजन है तो ये भी पूरा में पूरा हाइड्रोजन आयन बदल गया, और यहां तीन हाइड्रोजन है तो पूरा तीनों जो है H plus ion में बदल जाएगा, लेकिन यहां पर तो नहीं बदला है ना, यहां पर भी नहीं बदलेगा। देखो यहां पर देखो H C double O H है, H C double O H है, यहां भी वही बात होगा, यहां दो हाइड्रोजन है तो दो H plus बदलना चाहिए, लेकिन नहीं बदलेगा, एक ही H plus बदलेगा, है ना, एक ही H plus बदलेगा और प्लस में हो जाएगा C double O H minus. मजा आ रहा है? हाँ, तो यहां पर एक ही बन रहा है, समझ में आ रहा है। तो ये सारे हमारे दुर्बल अम्ल होते हैं क्योंकि ये पूरी तरह से इसका जो हाइड्रोजन होता है वो पूरी तरह से हाइड्रोजन आयन में बदल नहीं पाते हैं, तो इसके अंदर तो कम हाइड्रोजन होगा, इसमें जितने सारे हाइड्रोजन है सारे हाइड्रोजन के आयन में बदल गए। तो हमने बताया ना कि जितना ज्यादा हाइड्रोजन का आयन उतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड, उतना ज्यादा खतरनाक एसिड। अब इसमें जितने सारे हाइड्रोजन, देखो अगर एक बात बताऊं, इसमें इतना ना हाइड्रोजन है कि बता नहीं सकते, लेकिन अगर इसका पूरा हाइड्रोजन आयन अगर बदल जाता, हाइड्रोजन यानी इसका पूरा हाइड्रोजन अगर हाइड्रोजन आयन में बदल जाता तब तो ये बहुत स्ट्रॉन्ग एसिड हो जाता, क्योंकि इसके अंदर हाइड्रोजन की संख्या ज्यादा है इससे। लेकिन ऐसा होता नहीं है, यहां पर एक ही हाइड्रोजन आयन में बदल पाया हाइड्रोजन, इसीलिए ये कमजोर अम्ल होते हैं और ये प्रबल अम्ल होते हैं। समझ में आया बच्चों? कोई दिक्कत नहीं। नहीं, सांद्र अम्ल वो होते हैं, तो बहुत लॉजिकल चीज नहीं है, बहुत इजी है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सांद्र अम्ल वो होते हैं जिसके अंदर अम्ल की मात्रा ज्यादा होगी और पानी की मात्रा होगी ना, जल की मात्रा उसके अंदर बहुत कम होती है। और ऐसा अम्ल बहुत खतरनाक अम्ल होता है, क्यों? क्योंकि इसके अंदर बहुत ज्यादा अम्लीय गुण होगा। अगर उसके अंदर आप अपना हाथ डालोगे ना तो हाथ नहीं रहेगा, हाथ जो डालोगे तो हाथ बाहर नहीं रहेगा, अंदरे में गल जाएगा, बाहर निकालोगे तो अरे भैया मेरा हाथ कहाँ गया, है ना।
तो ये सांद्र अम्ल होते हैं, ऐसे अम्ल होते हैं जिसके अंदर पानी की मात्रा यानी जल की मात्रा बहुत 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 कम होती है, उसके अंदर अम्ल ही ज्यादा होता है, है ना, समझ में आया। और हम लोग सांद्र अम्ल को तनु करते हैं, यानी सांद्र अम्ल एक तरह से गाढ़ा हो गया, उसके अंदर बहुत ज्यादा गाढ़ापन है, तो उसमें जो है ना हम पानी मिक्स करके तनुकरण करते हैं उसका, ठीक है ना। चलो, एक होता है तनु अम्ल। तनु अम्ल ऐसा अम्ल होता है जिसके अंदर पानी की मात्रा ज्यादा होती है और अम्ल की मात्रा कम होती है। ऐसा अम्ल उतना ज्यादा खतरनाक नहीं होता, लेकिन सांद्र अम्ल बहुत खतरनाक होता है, है ना। तो अगर कोई भी सांद्र अम्ल रहेगा तो उसको कैसे दिखाएंगे, जैसे सांद्र H2SO4 रहेगा तो H2SO4 और प्लस में यहां पर लिख देंगे सांद्र, सांद्र। अगर HNO3 सांद्र रहेगा तो HNO3 और यहां पे सांद्र, इंग्लिश में कॉन्सेंट्रेटेड बोलते हैं इसको। तनु में कैसे लिखेंगे, अगर HNO3 तनु है तो यहां पे लिखेंगे तनु, और अगर इंग्लिश में बात करें तो इसको हम डाइल्यूट लिखते हैं, DILT dilute, इस तरीके से। समझ में आया? ये सारी बातें I think आपके दिमाग में भेजे में घुस गई होगी, तो इसको नोट करें। फिर हम आगे बढ़ रहे हैं, मैं थोड़ा साइड होता हूं और इस सारी बातों को आप जल्दी से लिखिए और हूबहू आप यही लिखे भाई, ठीक है ना, ताकि आपका तैयारी जो है बहुत अच्छे से होगा, है ना। पूरा चीज लिखने की जरूरत नहीं है, अभी जो इंपॉर्टेंट है वही लिखिए। चलिए जल्दी से नोट कर ले इसको। तो चलिए स्टूडेंट्स, इन सभी बातों को आपने नोट किए होंगे। अब क्या है ना कि कभी-कभी क्वेश्चन आ जाता है और एनसीईआरटी में भी यह क्वेश्चन दिया हुआ है कि हमारा जो शुष्क HCl होता है, हमारा जो शुष्क, शुष्क HCl जो होता है वह हमारे लिटमस पेपर को, शुष्क HCl हमारे लिटमस पेपर को कोई भी इफेक्ट नहीं करता है। क्यों? यानी शुष्क HCl litmus paper पर कोई, पर कोई रंग में बदलाव क्यों नहीं करता, क्यों नहीं करता? ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कारण आप लोगों को पता होना चाहिए कि देखो शुष्क HCl, HCl है तो भाई ये एसिड होगा, लेकिन ये आपकी गलत फहमी हो गई। कैसे? तो देखो भाई शुष्क HCl जो होता है ना, शुष्क HCl जो होता है उसके अंदर अम्लीय गुण होता ही नहीं है। अब शुष्क, शुष्क HCl को छू सकते हो, कुछ नहीं होगा आपको। क्यों? तो कोई भी अम्ल अपना अम्लीय गुण तब तक नहीं दिखाएगा, है ना। कोई भी अम्ल अपना अम्लीय गुण तब तक नहीं दिखाएगा जब तक वह जल के संपर्क में ना आ जाए। देखते हैं ना कि कोई भी आ, मतलब स्टूडेंट, खच्चर स्टूडेंट, एक तरह से बहुत बदमाश स्टूडेंट अगर बाहर पढ़ने गया, ठीक है, वो अपने क्लास में देखेगा कि सभी एकदम शांत स्वभाव के लड़के हैं, एकदम सभी अच्छे से पढ़ रहे हैं, तो वो भी भाई शांत होके पढ़ेगा क्योंकि उसका कोई साथी नहीं है बदमाशी करने वाला, है ना। समझ में आ रहा है ना, कोई साथी नहीं है बदमाश करने वाला, सब शुद्धा सपट्टा है, गाय की तरह एकदम बैठा हुआ है भाई, पढ़ रहा है ऐसे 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 ऐसे, ठीक है। दो तीन दिन होता है एकदम शुद्धा एकदम वो बना रहता है, वो जो भी बहुत बदमाश स्टूडेंट था, मैं एक ही स्टूडेंट की बात कर रहा हूँ। क्या हुआ, दो तीन दिन के बाद दो तीन स्टूडेंट ऐसे आ गए जो एकदम बदमाशी करने वाले थे, एकदम गुंडा थे एक तरह से, समझ सकते हो, बदमाशी करने वाला। अब क्या है, वो लड़का खुश हो गया, क्यों? क्योंकि उसको तो साथी मिल गया बदमाशी करने वाला। अब वो तीनों चारों स्टूडेंट मिलके अपना बदमाशी करना स्टार्ट कर देंगे। अकेले में बदमाशी वो लड़का नहीं कर रहा था, लेकिन जैसे ही उसका संपर्क में दो चार स्टूडेंट उस तरह से आ गए, बस हो गया, अपना जो नेचर है, अपना जो गुण है वो दिखाने लगा, प्रदर्शित करने लगा। सिमिलरली ठीक इसी प्रकार से यहां भी ये होता है कि हमारा HCl जो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है वह तब तक अपना अम्लीय गुण नहीं दिखाएगा, तब तक अपना जो गुण है अम्ल वाला वो नहीं दिखाएगा जब तक जल के संपर्क में ना आ जाए। तो जैसे ही जल के संपर्क में आएगा अपना अम्लीय गुण दिखाएगा। और जल के शुष्क मतलब क्या, सूखा HCl, इसमें जल है ही नहीं। अब जल है ही नहीं, ये अम्ल की तरह दिखाएगा नहीं, ये अम्ल का जैसा गुण इसके अंदर है ही नहीं, तो लिटमस पेपर को कोई इफेक्ट, लिटमस पेपर पर कोई इफेक्ट नहीं करेगा, है ना। लिटमस पेपर पर कोई प्रभाव डालेगा ही नहीं। अम्ल रहेगा तभी तो, अम्ल जैसा बिहेवियर नहीं कर रहा है। अब क्या है, जैसे ही यहां पर अब देखो अम्ल है, ठीक है, लेकिन ये शुष्क अम्ल है, इसके अंदर जल है ही नहीं। लेकिन तुरंत अगर HCl है, शुष्क HCl है, और भाई थोड़ा भी जल की मात्रा इसको मिल गई तो यहां पर जो हाइड्रोजन का हाइड्रोजन देख रहे हो ये तुरंत H plus में बन जाएगा और Cl minus बनेगा। तो ये H plus बन गया ना, तो कहीं भी अगर H plus बन जाता है तो वो अम्ल होता है। अम्ल के परिभाषा से ही आप लोग को पता होना चाहिए कि अम्ल वो पदार्थ है अगर जल में घुलेगा तो वो H plus ion निकालेगा, तो जो H plus ion निकालता है वो अम्ल होता है। तो यहां पर अभी ये अम्ल हो गया, लेकिन यहां पर अम्ल नहीं होगा। समझ में आया? इस तरह से क्वेश्चन पूछ देता है। जैसे अगला क्वेश्चन है हमारा glucose C six H twelve O six, ये होता है ग्लूकोज हमारा। ग्लूकोज का रासायनिक सूत्र C six H twelve O six, बहुत बार बिहार बोर्ड के ऑब्जेक्टिव में पूछता है, तो याद करिएगा। ये ग्लूकोज है। ग्लूकोज का विलयन, ग्लूकोज का जलीय विलयन, जलीय विलयन, ग्लूकोज का जलीय विलयन विद्युत धारा का सुचालक क्यों नहीं होता है? यानी ग्लूकोज का जो जलीय विलयन होता है वो विद्युत धारा का, वो विद्युत धारा का सुचालक क्यों नहीं होता? ये सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एनसीईआरटी में दिया हुआ आप लोग देख सकते हैं। तो भाई देखो भाई, C six H twelve O six, C six H twelve O six जैसे ही जल के साथ अभिक्रिया करेगा, तो भाई एक बात याद रखो, यहां पर जो हाइड्रोजन आपको 12 हाइड्रोजन नजर आ रहे हैं, ये एक भी हाइड्रोजन H प्लस आयन में नहीं बदलता है। एक सिंगल हाइड्रोजन भी 12 में से एक भी हाइड्रोजन H प्लस आयन में नहीं बनता है, और H प्लस आयन में नहीं बनेगा तो कैसे विद्युत धारा पास होगा? यहां पर जो ये देख रहे हैं आप, ये आयन में नहीं टूटेगा तो कैसे विद्युत धारा प्रवाह होगा? हम लोग जानते हैं विद्युत धारा वहीं से प्रवाह होता है जहां पर जो आयन्स होते हैं वो मुक्त अवस्था में होते हैं। अगर आयन्स मुक्त अवस्था में मिल गए, विद्युत धारा एकदम फ्लो करेगा, बढ़िया से विद्युत धारा प्रवाह करेगा, विद्युत धारा वहां से गुजरेगा, इधर उधर भागेगा। लेकिन अगर यहां पर आयन मुक्त अवस्था में नहीं मिला इसको, तो भाई विद्युत धारा प्रवाह नहीं करेगा। तो यहां पर ग्लूकोज का जो जलीय विलयन होता है उसके अंदर मुक्त अवस्था में आयन होते ही नहीं है, जिसके वजह से हमारा जो ग्लूकोज का जलीय विलयन है वो विद्युत का सुचालक नहीं होता है। मेरे प्यारे बच्चों, ये बहुत बार बिहार बोर्ड में, सीबीएसई बोर्ड में, यूपी बोर्ड में, बहुत सारे बोर्ड में यहां पर यह क्वेश्चन आ चुका है, तो इसको आप लोग याद कर लीजिएगा, ठीक है बच्चों। मेरा काम है सिर्फ समझाना, ठीक है ना, आप लोग जरूर याद करना, ठीक है। तो इसको मिटाते हैं हम, एक दो और क्वेश्चन इसी तरह का है हम बता रहे हैं। देखिए इसी तरह से ग्लूकोज का है, इसी तरह से हमारा ये अल्कोहल होगा। अल्कोहल बोले तो दारू, ए सर जी दारू की बात कर रहे हैं, बिहार में तो सर बैन है। हैं, कुछ बच्चे कह रहे होंगे सर कहाँ बैन है, हमारे घर इधर तो बहुत मिलता है। हाँ तो मिलता है तो आप मत पी लेना, ठीक है, वो सब बुरी चीज होती है। हैं, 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 हैं। ठीक है, समझ में आ गया, गुड। तो इस तरह से क्वेश्चन पूछता है भाई, बिहार बोर्ड में बहुत बार आ चुका है, तो ध्यान दीजिएगा। और एनसीईआरटी में ये एकदम दिया हुआ है, एनसीईआरटी क्वेश्चन में डिस्कस कर रहा हूँ, क्योंकि एक बात जान लो, बिहार बोर्ड में जो भी क्वेश्चन आते हैं, सीबीएसई बोर्ड में जो भी क्वेश्चन आते हैं, नीट में जो आता है, आईआईटी में जो आता है, अरे जितने सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम है ना, सभी में जो क्वेश्चंस आते हैं सारे एनसीईआरटी से ही आते हैं। तो एनसीईआरटी बुक को फॉलो करना बहुत जरूरी चीज है, ठीक है ना।
समझ में आ रहा है? सबसे पहला प्रियोरिटी आपको किसको देना चाहिए, किस बुक की? एनसीईआरटी बुक की। भारती भवन बाद में आता है, सबसे पहले एनसीईआरटी आता है, ठीक है। हम जानते हैं आपके कोचिंग में खाली भारती भवन पढ़ाई होती है, भाई सबसे इंपॉर्टेंट बुक जो है ना वो एनसीईआरटी होता है, ठीक है। कई बच्चे हमसे पढ़ते हैं तो भाई एनसीईआरटी उनके पास होता ही नहीं है, सिर्फ भारती भवन उनको सिखा दिया जाता है, भारती भवन खरीदो, भारती भवन। अरे भाई एनसीईआरटी सबसे मेन बुक होता है, हम तो प्रीफर करते हैं एनसीईआरटी पढ़ लो भाई, आपका जय जय है, है ना। गुड, समझ में आ रहा है? तो ये बात होनी चाहिए। ओके, अब क्या है, अब एक और क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूं। देखो अगला क्वेश्चन है कि हमने सांद्र, सांद्र अम्ल में अगर सांद्र अम्ल में जल मिलाते हैं, जल क्या करते हैं, मिलाते हैं, तो H three O plus ion का, आयन का कंसंट्रेशन, कंसंट्रेशन बढ़ता है कि नहीं, बढ़ता है कि घटता है? यह भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एनसीईआरटी क्वेश्चन है। देखिए भाई सांद्र अम्ल की बात करें, है ना, सांद्र अम्ल में जब हम जल मिलाते हैं, खैर एक बात मैं बात करूं तो यह भी एक क्वेश्चन है कि अम्ल में जल मिलाएंगे कि जल में अम्ल मिलाएंगे, है ना। तो भाई समझ लो, समझ लो भाई, जल में अम्ल को मिलाया जाता है, जल में अम्ल को मिलाओ, ठीक है, ओके। कोई भी अगर सांद्र अम्ल है तो उसमें पहले पानी लिया जाता है और सांद्र अम्ल को उस जल में ड्रॉप बाय ड्रॉप डाला जाता है, तब जाके वो सांद्र अम्ल तनु में बन पाता है, ठीक है। तो देखो भाई अब H three O plus ion क्या दुविधा है सर, देखो इसको हाइड्रोनियम आयन बोलते हैं। कौन सा आयन बोलते हैं? इस H three O plus ion को हाइड्रोनियम आयन बोलते हैं, ठीक है। कैसे निकलता है सर, तो देखो भाई कोई भी अम्ल है, कोई भी अम्ल की मैं बात कर लूँ, ठीक है ना, ये जल के साथ अभिक्रिया करेगा तो H plus ion बनेगा, है ना, समझ लो। लेकिन होता क्या है बच्चों, ये जो H plus ion होता है ना वो अनस्टेबल होता है। अनस्टेबल मतलब क्या हुआ सर, कि मतलब बेचैन होता है, ये मतलब रह नहीं सकता इस धरती पर, छटपट करता हुआ नजर आएगा आपको। अब भाई कोई छटपट कर रहा है तो समझ सकते हो वो स्टेबल नहीं है।
उसको स्टेबल करना पड़ेगा, दो चार थप्पड़ मार के छटपट्टी उसको निकालना पड़ेगा। तो इस H plus ion को क्या करना होता है, ये जो H plus है ना, ये छटपट करता है कि कोई हमको इलेक्ट्रॉन दे दे तो मजा आ जाए, है ना। इलेक्ट्रॉन का भूखा है क्योंकि इसके पास एक भी इलेक्ट्रॉन नहीं है, छटपट कर रहा है। तो ये जल के साथ मिल जाएगा और जल के साथ मिलने के बाद एक आयन बना देता है जिसका नाम है H three O plus ion, जिसको हाइड्रोनियम आयन बोलते हैं। क्या? हाइड्रोनियम आयन। इसको कौन सा आयन बोलते हैं? Hydronium ion. Sir आज बहुत इंग्लिश लिख रहे हो, तो भाई इतना छोटा सा इंग्लिश आपको नहीं समझ में आएगा। इसको हाइड्रोनियम आयन बोलते हैं। देखो भाई H plus ion भी बोलो सही बात है, क्योंकि H plus ion बना ना उसके अगला स्टेप में बनता है हमारा हाइड्रोनियम आयन, क्योंकि H plus ion stable नहीं होता है, छटपट करता है, तब हाइड्रोनियम आयन बन जाता है। समझ में आया? तो देखो भाई एक बात समझो, कह रहा है कि सांद्र अम्ल में अगर जल मिलाते हैं तो हाइड्रोनियम आयन का जो कंसंट्रेशन है, हाइड्रोनियम आयन बढ़ता है कि घटता है, समझ लो बस इतना। जब हम सांद्र अम्ल में जल मिलाएंगे तो हाइड्रोनियम आयन बढ़ेगा कि घटेगा? अरे भाई सिंपल सी बात है, अगर आप जल मिला रहे हो तो हाइड्रोनियम आयन का जो संख्या है वो घटेगा। कैसे? तो देखो भाई, जैसे आप ले लेते हो एक अम्ल, एच सी एल अम्ल लेते हो, ठीक है, एच सी एल, ठीक है, इसको जल के साथ अभिक्रिया करवाए तो H plus बना और H plus अनस्टेबल होता है, तो इसके साथ कंबाइन करके हमारा H three O plus ion बन गया, ठीक है। बढ़िया है सर, बढ़िया है, है ना, समझ में आया? तो अब देखो होता क्या है, होता क्या है सोचो, इसके अंदर का रिएक्शन समझो, मैकेनिज्म समझो क्या होता है। आपने जो अम्ल रखा था, हम्म, तो देखो कोई अम्ल होता है ना, कोई भी अम्ल होता है वो क्या करता है, देखो अगर HCl हमने लिया तो वो H plus ion बनाएगा और प्लस में Cl minus ion बनाएगा, है ना। और इसी में हमने जल मिला रहे हैं, जल मिला रहे हैं, जल मिला रहे हैं, निरंतर जल मिला रहे हैं, तो इसका मतलब क्या हो रहा है, इसका हम सांद्र से तनु कर रहे हैं, यानी सांद्रकरण से तनुकरण कर रहे हैं इसका। तो यानी एच टू ओ हम ले रहे हैं और एच टू ओ में जल में दो प्रकार का आयन मौजूद होता है, एक H plus ion मौजूद होता है और एक OH माइनस मौजूद होता है। अब देखो क्या क्या रिएक्शन होता है इसके अंदर। देखो ये वाला H plus क्या करता है, H plus और ये वाला OH, ये दोनों आपस में मिलता है, क्या करता है, मिलता है। तो H plus और, और OH माइनस, पुनः ये H plus और OH माइनस मिलके ये जल में बदल देता है। जितना आप जल मिलाओगे किसी भी अम्ल में, सांद्र अम्ल में, तो उसका जो H plus ion होगा ना, उसको वो जल में बनाते जाएगा, जल में बनाते जाएगा, जल में बनाते जाएगा। और जितना ज़्यादा पावर रहेगा ना एसिड का, वो सारा पावर धीरे धीरे खत्म होते जाएगा। क्यों? क्योंकि मैंने आपको अभी जस्ट बताया था कि किसी भी अम्ल के अंदर जितना हाइड्रोजन आयन मौजूद रहे उतना खतरनाक अम्ल होता है वो, उतना प्रबल अम्ल होता है। लेकिन अब क्या हो रहा है यहां पर, तो आप जितना ज्यादा जल मिला रहे हो तो जल के अंदर OH माइनस आयन होता है, वो एसिड के H plus ion से मिल जाता है। ये देखो, ये अम्ल से मिला और ये मिला हमको जल से, तो जितना ज्यादा जल मिलाओगे उतना ज्यादा OH माइनस आयन रहेगा और H plus ion से वो मिलेगा और तुरंत उसको जल बना देगा। अरे भैया, और जल जो होता है वो क्या होता है, न्यूट्रल होता है। क्या होता है, न्यूट्रल, यानी उदासीन होता है, उदासीन। तो भाई साहब जो भी पावर है, क्योंकि क्योंकि कोई भी अम्ल का जो पावर होता है वो किससे डिसाइड होता है, किससे हम लोग पता करते हैं कि यह अम्ल बहुत खतरनाक है, तो उसके अंदर जितना ज़्यादा H plus ion रहेगा उससे पता करते हैं। ले अब क्या हुआ, यहाँ वाला जो H plus, यहाँ वाला जो OH माइनस है जो जल से निकला वो तो इसके साथ का मिल जा रहा है, कह रहा आ बेटा चलो घूमने आते हैं चलो, और इसको घूम घूमने के क्या घुमाएगा इसको, इसको तो भाई लपेट लेता है, ठीक है ना। तो OH माइनस जल वाला और H plus acid वाला दोनों मिल गया और ये H plus को मार दिया, इसका पावर को खत्म कर दिया। तो जितना ज़्यादा जल मिलाएंगे उतना ज़्यादा OH माइनस आएगा और उतना ज़्यादा वो H plus ion को कहेगा आ बेटा चल घूमने चलते हैं। एसिड का H plus ion को मारते जाएगा, मारते जाएगा और धीरे धीरे एसिड में से H plus ion जो है धीरे धीरे कमता जाएगा, कमता जाएगा, कमता जाएगा और धीरे धीरे वो अम्ल का जो पावर है वो भी कमता जाएगा। समझ में आया? तो आंसर मिल गया आपको कि सांद्र अम्ल में जल मिलाने से क्या होता है। और देखो H plus ion अगर कमेगा तो डेफिनेटली बात है H three O plus ion भी कमेगा। तो इसका कंसंट्रेशन बढ़ता है कि घटता है भाई? जल मिलाने से घटता है। तो इस तरह का क्वेश्चन आपको मिलने को मिलेगा, है ना। एनसीईआरटी क्वेश्चन है, बहुत बार इस तरह का आ जाता है, तो इसको इस तरह से आप परिभाषित कर सकते हैं, इस तरह से समझ सकते हैं। तो इसको नोट कर ले अगर नोट करना है तो। उसके बाद हम आगे बढ़ रहे हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, अब हम लोग भस्म पढ़ने वाले हैं कि भस्म क्या होता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, इंग्लिश में इसको बेसिस बोलते हैं, है ना। तो भस्म क्या होता है, देखिए भस्म वे पदार्थ होते हैं जो जल में घुलकर OH माइनस आयन देते हैं। ये आर्हेनियस का डेफिनेशन है और यही सही है। वो जो आपको मतलब बोला जाता है कि भस्म वो पदार्थ होता है जो स्वाद में कड़वा होता है, वो सही है। लेकिन आप जो भस्म है आप उसको चख के देखने जाओगे, जो स्ट्रॉन्ग भस्म है, जो प्रबल भस्म है, उसको भाई चखोगे तो आपका जीभ नहीं रहेगा, फिर कल से एक्सपेरिमेंट करते रहना है। समझ में आया? तो भस्म वो पदार्थ होता है जो जल में घुलकर OH माइनस आयन अगर हम लोग को दे देगा ना, वही भस्म होता है। आर्हेनियस का डेफिनेशन है, एकदम यही सही है, ठीक है। जो भस्म या वो पदार्थ जो जल में घुलेंगे और घुलने के बाद OH माइनस आयन फर्निश करेंगे, OH माइनस आयन देंगे हम लोगों को, वही हम लोगों का भस्म होता है।
है ना। अब बहुत बार आप बच्चे लोग पूछते हैं सर भस्म ये होता है तो क्षार क्या होता है? देखो भाई, क्षार वो भस्म होते हैं, क्षार वे भस्म होते हैं जो जल में घुल सकते हैं, यानी वे भस्म जो जल में घुल सकते हैं, तो उसी को हम क्या बोलेंगे? क्षार बोलेंगे। समझ में आया? वे भस्म जो जल में घुल सकते हैं उसको क्षार बोलते हैं हम लोग, ठीक है ना। कोई दिक्कत है? जैसे मैं N A O H, K O H, N A O H बोले तो सोडियम हाइड्रोक्साइड, K O H बोले तो पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, M G O H का whole twice magnesium hydroxide, C A O H का whole twice calcium hydroxide, N H four O H ammonium hydroxide. बहुत सारा यहाँ पर बेसेस होते हैं, बहुत सारे भस्म होते हैं, क्षार होते हैं, ठीक। तो ये सारा आपको समझ में आया, बहुत बढ़िया। अब हम देखते हैं कि भस्म के गुण क्या होते हैं, है ना। भस्म के गुण क्या होते हैं, तो पहले समझिए भौतिक गुण हम लोग देख लेते हैं, भौतिक गुण क्या होता है। देखो भाई, भस्म हमेशा स्वाद में कड़वा होता है, है ना। जो कमजोर भस्म है उसी को आप चख के देख सकते हो, अन्यथा किसी का नहीं, ठीक है ना। स्वाद में कड़वा होता है, लाल लिटमस को नीला कर देता है। देखिए ये जो हमारा भस्म होता है ना, किसी के अंदर भस्मीय गुण रहेगा यानी क्षारीय गुण रहेगा तो वो लाल लिटमस को नीला कर देता है। क्या करता है? लाल लिटमस को नीला कर देता है। लेकिन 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 बच्चों, यहीं पर यहीं पर मैं क्या बोलूं, यहीं पर मैं बोल दूं, अगर कोई भस्म है या कोई क्षार है, है ना, अगर उसको फेनोल्फथलीन के, अगर उसको फिनोल्फथलीन के विलयन में अगर डुबाया जाएगा तो फिनोल्फथलीन का विलयन होता है कैसा? रंगहीन होता है, पानी के रंग का जैसा होगा। अगर हम उसमें कोई क्षारीय गुण वाला या क्षार अगर डाल दे तो वो उसका रंग कैसा हो जाएगा? गुलाबी हो जाता है। फिनोल्फथलीन में अगर कोई भस्म डाल दे तो उसका रंग गुलाबी हो जाता है बच्चों। बढ़िया है, समझ में आया जी सर, है ना, समझ में आ गया, गुड। जलीय विलयन में OH, जलीय विलयन में हमारा जो भस्म होता है वो OH माइनस आयन देता है, जैसा कि मैंने यहीं पर दिखाया है, है ना। जलीय विलयन में हमारा जो भस्म होता है वो OH माइनस आयन देता है, और ये छूने पर ना साबुन के जैसा लगेगा, भस्म जो होता है साबुन के जैसा लगेगा, ठीक है ना। सोपी टू टच, छूने पर ना लगेगा साबुन जैसा है। लेकिन याद रखिए, जिस प्रकार से अम्ल खतरनाक है, ठीक उसी का जो बड़ा भाई, बड़ा भाई नहीं कह सकते, उसका मौसेरा भाई जो है वो भस्म है, ठीक है ना। दोनों भाई भाई है, समझ में आ रहा है। अम्ल जितना खतरनाक है उतना ही खतरनाक भस्म भी है। तो ये आप क्या कहते हैं, ये अति में मत रहिए कि भाई अम्ल खतरनाक है तो भस्म खतरनाक नहीं होगा, दोनों खतरनाक है, दोनों बब्बर शेर है, है ना। इसीलिए तो दोनों झगड़ा करता है, तो लवण बना के देता है, उदासीन हो जाता है दोनों, ठीक है ना। समझाते हैं, अभी आगे आएगा समझ में आया। तो देखिए ये था अम्ल का भौतिक गुण, है ना। और एक बात याद रखिए, अभी हम आगे बात करेंगे पीएच के बारे में, पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन के बारे में आगे हम बात करने वाले हैं, जहां पर हम आपको बताएंगे कि अगर पीएच मान सात से ऊपर चला जाए तो वो भस्म होता है, पीएच का मान सात से नीचे चला जाए तो वो अम्ल होता है, और पीएच का मान एकदम एग्जैक्ट सात आ जाए तो वो उदासीन होता है, है ना। तो ये अभी बताएंगे, आगे आ रहा है। तो थोड़ा रासायनिक गुण क्या होता है भस्म का वो देख लेते हैं। देखिए समझिएगा बच्चों, रासायनिक गुण, भस्म धातु के साथ अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस मुक्त करता है। सभी भस्म धातु के साथ अभिक्रिया नहीं करते हैं, ये भी बात याद रखिएगा। तो देखिए हम बताते हैं आपको, भस्म जो है धातु के साथ अभिक्रिया करके क्या बनाता है, हाइड्रोजन गैस मुक्त करता है। जैसे देखिए यहां पर जिंक का अभिक्रिया सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ कराओ, है ना। ये क्या है भाई, ये धातु है। ये क्या है भाई, ये भस्म है। करवा दिया अभिक्रिया। अभिक्रिया करवाने के बाद पता है क्या बनेगा, अभिक्रिया करवाने के बाद सोडियम जिंकेट बनता है। क्या बनता है, sodium zincate, Na two Z N O two और प्लस में हाइड्रोजन गैस बनता है। अब ये जो चीज है ना, इसको हम बोलते हैं सोडियम जिंकेट। क्या बोलते हैं, सोडियम जिंकेट। सोडियम क्या बोलते हैं इसको, सोडियम जिंकेट, है ना, सोडियम जिंकेट। अब इस Na2ZnO2 के अंदर कौन कौन सा आयन मौजूद होता है, तो देखो भाई Na2ZnO2 के अंदर आयंस जो होते हैं वो होते हैं Na plus ion और प्लस में ZnO2 two minus ion मौजूद होते हैं। और ये जो आयन है इसको बोलते हैं जिंकेट आयन। क्या बोलते हैं, ये जो है वो जिंकेट आयन है। कौन सा आयन है भाई, ये है हमारा जिंकेट आयन। तो भाई इसके अंदर भी, अच्छा इसके अंदर भी आप कहोगे सर इसके अंदर भी तो आयन मुक्त अवस्था में आ गए, तो क्या सर इसके अंदर भी विद्युत धारा का संचालन हो सकेगा, विद्युत धारा प्रवाह होगा? हाँ बच्चों, जो हमारा ये जो हमारा होता है जलीय विलयन, किसका, भस्म का जो जलीय विलयन होता है वो भी क्या करता है, विद्युत धारा का सुचालक होता है। यहां भी विद्युत धारा अच्छे से प्रवाह करेगा, समझ में आया? कोई दिक्कत है? नहीं है, क्योंकि यहां भी आयन देखते हैं मुक्त अवस्था में मिल रहा है, तो आयन जहां भी मुक्त अवस्था में मिलेगा वहां विद्युत धारा प्रवाह करेगा अच्छे से। खैर हमारा एकदम टारगेट ये था कि अगर धातु भस्म के साथ अभिक्रिया करता है तो सोडियम जिंकेट बनाएगा यहां पर, खैर सोडियम जिंकेट नहीं, धातु भस्म के साथ अभिक्रिया करेगा तो लवण बनाएगा। तो ये देखिए सोडियम जिंकेट जो बना है ये क्या है, लवण है, लवण, सॉल्ट है, सॉल्ट, और यहां पर हाइड्रोजन गैस रिलीज करेगा। और आपको पता है इसमें हम कैसे पता करेंगे कि हाइड्रोजन गैस रिलीज हुआ है, तो सलाई बारेंगे, शुर्र इस तरह से धराएंगे, वहां जहां से हाइड्रोजन गैस रिलीज हो रही है, निकल रही है, वहां पर रखेंगे तो पॉप साउंड से हमारा जो है, पॉप साउंड से हमारा जो माचिस की तीली हुई, तीली होती है, जलती माचिस की तीली जाएगी बुझ, समझ जाएंगे कि हाइड्रोजन गैस ही निकल रहा है, क्योंकि एक एकमात्र हाइड्रोजन गैस ही है जो पॉप साउंड उत्पन्न करती है और कोई ऐसा गैस है ही नहीं। मेरे प्यारे बच्चों ये बात आपके दिमाग में घुसी? यस। चलिए इसको मिटा दूं, हाँ तो इसको लिखते जाइए, देखिए लिखते जाइए, क्योंकि मैं अभी मिटाता रहूंगा, बताता रहूंगा, मिटाता रहूंगा, बताता रहूंगा। इसी के लिए सारी बातों को नोट करते जाइए, पहले समझ लीजिए, उसके बाद मैं समय देता ही हूं नोट करने के लिए, तो आप नोट करते जाइए। चलिए नोट कीजिए, चलिए नोट कीजिए, वीडियो को रोकिए और नोट कीजिए, वीडियो को रोकिए नोट कीजिए। चलिए वीडियो को रोक लिया है, चलिए अब नोट कर लीजिए। चलिए अब इसको मिटाते हैं, हम आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, क्योंकि भाई सत्तर दिन में ही तो हम लोग का पूरा सिलेबस कंप्लीट करना है, है ना। आप मेरे भाइयों, आप लोग मेरी भावनाओं को समझ रहे हैं, इसीलिए मैं थोड़ा तेजी से भाग रहा हूं, ठीक है, थोड़ा कोऑपरेट कीजिए। अब अगला है कि क्षार अम्लीय ऑक्साइड के साथ अगर अभिक्रिया करेगा ना तो लवण और जल बनाता है, और यही अभिक्रिया उदासीनीकरण अभिक्रिया भी कहलाती है। चलो बताता हूं। देखो कोई हम क्षार ले ले या कोई भस्म ले ले, बात ही एक ही है। कोई भस्म का अभिक्रिया कोई अम्लीय ऑक्साइड, देखो अम्लीय ऑक्साइड कौन होता है पता है? अम्लीय ऑक्साइड होता है कौन? तो अधातु का ऑक्साइड, अधातु ऑक्साइड बता रहा हूं क्या होता है अधातु ऑक्साइड। तो अधातु ऑक्साइड के साथ अगर कोई भस्म अभिक्रिया करेगा तो यहां पर लवण देगा और जल देगा, है ना। तो आप लोग कहोगे सर एग्जाम्पल दीजिए, तो देखो भाई कोई एक भस्म है, है ना, मैं पहले समझा देता हूं। कोई एक भस्म है, वो अगर अधातु ऑक्साइड के साथ अभिक्रिया करेगा, कोई भी अधातु का अगर ऑक्साइड रहेगा तो वो अम्लीय गुण का होता है। कैसा नेचर होता है उसका? अम्लीय होता है, अम्ल के जैसा मतलब बिहेव करेगा।
अम्ल के जैसा बिहेव करेगा, और भस्म तो भस्मीय जैसा बिहेव करेगा ही। तो अम्ल और भस्म, भस्म और अम्ल, अम्ल और भस्म, भस्म और अम्ल, दोनों अभिक्रिया करके लवण और जल देता है, और यही अभिक्रिया उदासीनीकरण अभिक्रिया भी कहलाती है मेरे प्यारे बच्चों। समझ में आ रहा है? कहीं से भी कोई दिक्कत है? नहीं है ना? हाँ बढ़िया भाई, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। समझ में आ रहा है? कहीं से भी अगर कोई दिक्कत आ रहेगी तो आप मेरे को बता सकते हो। समझ में आया? कोई दिक्कत नहीं। अब देखो, अम्ल और भस्म के साथ अगर अभिक्रिया होगा तो अम्ल तथा जल बनेगा। जैसे वही बात है, मैं बता दिया, यहां पर मैं बता देता हूं, कोई अम्ल अगर भस्म के साथ अभिक्रिया करेगा तो क्या बनाएगा? जल तथा लवण बनाएगा। एग्जाम्पल सर अम्ल का दे दीजिए एक एग्जाम्पल, HCl, अम्ल HCl, भस्म NaOH, plus minus वाला खेल होगा, इसके पास प्लस, इसके पास माइनस, इसके पास प्लस, इसके पास माइनस, माइनस वाला प्लस के साथ जुड़ेगा, प्लस वाला माइनस के साथ। तो देखिए ये प्लस है तो ये माइनस के साथ जुड़ेगा, और ये माइनस है तो ये प्लस के साथ जुड़ेगा। तो देखो Na और Cl बनेगा, क्या बनेगा? Na और Cl, और प्लस में देखिए HO यानी OH और H, तो देखिए यहाँ पर H H H2 और यहाँ पर O, तो यहाँ पर H2O बन गया, जल बन गया। तो ये NaCl जो है ये साधारण नमक होता है, सोडियम क्लोराइड, यह एक लवण होता है, आप लोगों को भी पता है यह एक लवण है, और यहाँ पर जल बन गया। समझ में आया? तो ये देखिए वैसा अभिक्रिया जिसमें अम्ल और भस्म आपस में अभिक्रिया करके लवण तथा जल बनाते हैं, इस अभिक्रिया को उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। क्या? उदासीनीकरण अभिक्रिया है ना, उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। और ये बहुत इंपॉर्टेंट भी है, मैंने कल भी डिस्कस किया था, आज भी डिस्कस कर रहा हूं। समझ में आया? तो बच्चों इसको नोट करें। यही था हमारा रासायनिक गुण किसका? भस्म का। तो जल्दी से इसको नोट करिएगा आप लोग। अच्छा, कुछ बच्चे कहेंगे सर इसका एग्जाम्पल नहीं दिए, तो वो भी बता देते हैं। देखिए एक भस्म लेना है तो मैं भस्म ले लिया CaOH का होल ट्वाइस, यह एक भस्म होता है। और धातु का ऑक्साइड हम कार्बन डाइऑक्साइड ले लेते हैं CO2, ये दोनों अभिक्रिया करेगा तो यहाँ पर CaCO3 बनेगा और जल बनेगा। तो देखिए ये जो होता है ना ये लवण होता है। क्या होता है? ये लवण होता है, लेकिन ये भी लवण ना कुछ अलग प्रकार का होता है, वो अभी आगे बताएंगे। ये लवण बेसिक लवण होता है, बेसिक सॉल्ट इसको बोलते हैं। ये सारा जब हम लवण पढ़ाएंगे तब हम इसके बारे में बताएंगे, लेकिन ये तो लवण है, कैल्शियम कार्बोनेट हमारा लवण होता है। सारा का एग्जाम्पल हम दे दिए हैं तो इसको नोट करिएगा, फिर आगे हम बढ़ते हैं, फिर पीएच वगैरह के बारे में भी पढ़ते हैं। जल्दी नोट कर लीजिए इसको।
तो चलिए आप लोगों ने इसको नोट कर लिए होंगे। तो आज के इस वीडियो में बस हम इतना ही रखते हैं। अगला जो वीडियो हमारा आने वाला है, जहां हम लोग पीएच के बारे में पढ़ेंगे, उसके बाद लवण क्या होता है, लवण के बारे में पढ़ेंगे, कितने प्रकार के लवण होते हैं, है ना। अब बहुत सारे लवण ऐसे भी होते हैं कि कुछ लवण न्यूट्रल होते हैं, कुछ लवण एसिडिक होंगे, कुछ लवण बेसिक होंगे। यानी कोई लवण जो है पूरी तरह से उदासीन होगा, कोई ऐसा लवण होगा जिसके अंदर अम्ल वाला गुण होगा, कोई ऐसा लवण होगा जिसके अंदर भस्म वाला गुण होगा। उन सभी बातों को भी देखेंगे। विरंजक चूर्ण क्या होता है, है ना, विरंजक चूर्ण क्या होता है, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट यानी बेकिंग सोडा क्या होता है, धोवन सोडा क्या होता है, प्लास्टर ऑफ पेरिस क्या होता है, है ना। ये सारे चीज़ों के बारे में अगले वीडियो में पढ़ाया जाएगा। और अगला वीडियो जो होगा वो पूरी तरह से हमारा अम्ल भस्म और जो लवण है ये चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। और उसके साथ साथ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी करेंगे, इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। तो चलिए आज के इस वीडियो में बस हम इतना ही रखते हैं। तो चलिए ऐसे नहीं जाना चाहिए, शायरी आपको सुना देता हूं, है ना। किन किन बच्चों को शायरी सुनना है कमेंट करिए कि सर शायरी हमको सुनना है, है ना। शायरी सुनना सबको पसंद है और सभी बच्चे इसी समय का इंतजार कर, करते रहते हैं कि सर शायरी सुनाएंगे अब। तो चलिए ये शायरी आपके सामने पेश हो रहा है, वो ये है, किस्मत में ही लिखा है मेरा एक तरफा सफर, किस्मत में ही लिखा है मेरा एक तरफा सफर, तो मजबूरन ही छोड़ना पड़ेगा मुझको ये तेरा शहर। किस्मत में ही लिखा है मेरा एक तरफा सफर, किस्मत में ही लिखा है मेरा एक तरफा सफर, तो मजबूरन छोड़ना ही पड़ेगा मुझको ये तेरा शहर। जी हाँ बच्चों, तो ये शायरी था, आप लोगों को ज़रूर पसंद आया होगा। तो <clears throat> इससे पहले जितना भी वीडियो बन चुका है ना एसिड बेस एंड सॉल्ट का, यानी अम्ल भस्म और क्षार का, वो सारे वीडियोस आपको अग्नि बैच के प्लेलिस्ट में आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और <clears throat> तो आज के इस वीडियो में बस हम इतना ही रखते हैं। कोई अगर समस्या हो तो कमेंट आपके लिए ही होता है, कमेंट करके पूछ लें। तो चलिए आज के इस वीडियो में बस इतना ही, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, राधे राधे, जय श्री राम।